Video पूरा अपडेटेड होने वाला है तो लास्ट तक प्लीज़ ज़रूर देखिएगा और इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। तो आज है पंद्रह अक्टूबर, चलिए इस प्लांट को लगाते हैं। कांटे वाला पौधा है, इसमें साथ ही फूल भी आते हैं। ज़्यादातर लोग कांटे वाले पौधों को लगाना अवॉइड करते हैं, लेकिन आपको ये लगाने चाहिए। ये इन्वायरमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। एक तो इनको पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है, साथ ही ये हवा को भी ज़्यादा अच्छे से साफ़ करते हैं बाकी प्लांट्स के कंपैरिजन में। और इन्वायरमेंट के अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की वजह से, जैसे हमारा फ़ोन, लैपटॉप ये सब हो गया, उनकी वजह से जो इन्वायरमेंट में रेडिएशन होते हैं उनको भी ये एब्जॉर्ब करता है प्लांट। ये बेनिफिट आपको सभी कैक्टस प्लांट से मिलेंगे, तो आपको ज़रूर लगाना चाहिए। ये प्लांट है euphorbia Milli का, जिसे crown of thrones भी कहा जाता है। तो ये उसकी है ड्वार्फ वैरायटी। जो कॉमन कलर्स हैं आपको देखने को मिलते हैं इसमें red, pink, white and yellow. और मेरे इस प्लांट में येलो कलर के फूल आते हैं। इसको मैंने अपनी लोकल नर्सरी से रुपीज़ हंड्रेड में लिया था विद पॉट।
तो अभी लगा हुआ है ये कुछ पाँच छः इंच के पॉट में, तो अब मैं इसको दे रही हूँ दस इंच का गमला।
तो इसको गमले से निकालने के बाद में रूटों को डिस्टर्ब नहीं किया मैंने, थपथपा के जो है इसके पौधे को निकाल लिया है। और मिट्टी देखिए आप कितनी ज़्यादा सख्त सी है और मिट्टी में कुछ भी नहीं मिला है, सिंपल मिट्टी ही है।
तो आसानी से आप ना इस प्लांट को किसी भी मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे ना गमला अपना पहले से ही भर लिया है और बाकी जो चीज़ है वो मैंने रिकॉर्ड नहीं कर पाई। तो गमले में ना आपको बेस में एक होल होना बहुत ज़रूरी है ताकि एक्सेस वाटर, फालतू का पानी जो है वो वहाँ से निकल जाए। उस छेद में आप रख सकते हैं नारियल का छिलका या फिर कोई कपड़े का टुकड़ा, नहीं तो कोई कंकड़ पत्थर को आप टेढ़ा मेढ़ा करके रख सकते हैं ताकि वो पूरा उसको दबाए ना और पानी जो है फालतू निकलता जाए। उसके बाद में कोई सा भी मैं पौधा लगाती हूँ ना, मैं किचन वेस्ट ना जो भी सब्जी के छिलके विलके होते हैं वो मैं ज़रूर डालती हूँ थोड़े से गमले के बेस में। तो इसमें भी मैंने डाला। उसके बाद मैं राख डालती हूँ ताकि उसमें कोई फंगस वगैरह क्रिएट ना हो। राख जो होती है, लकड़ी की राख, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, एक पेस्टिसाइड, फंगिसाइड इन सब का और खाद का भी काम करती है। राख जो है वो किचन वेस्ट के अंदर फंगस नहीं बनने देगी। फिर जो इसकी मिट्टी है वो मैंने कुछ खास नहीं बनाई, सिंपल मिट्टी में ही मैंने थोड़ा सा और जो है ना रेत वाली जो मिट्टी होती है, सैंड जो रहता है, उसको और थोड़ा मिला के राख वाख करके उसी में ही इसको मैंने लगा दिया।
और अगर फंगस बन जाती है ना तो पौधों की जड़ों को नुकसान करता है और पौधा जो है जड़ से ख़राब होने लग जाता है और ऊपर आपको समझ में नहीं आएगा कि पौधा क्यों मरता जा रहा है।
कुछ भी अलग से जो है वो मिट्टी मैंने नहीं बनाई। तो काफ़ी जो चीज़ें हैं इसमें रिकॉर्ड नहीं हो पाई हैं। लगाने के बाद ना मैंने इसमें फुल पानी दिया था ताकि जो मिट्टी है ना वो सेट होती चली जाए। मैं कभी भी
दबाती नहीं हूँ पौधे को लगाने के बाद में, हमेशा पानी डालती हूँ ताकि जो भी एयर बबल्स बन गए हैं उसमें एयर गैप बन गया है हवा का, तो वो पानी डालते हुए सब ना मिट्टी जो है सेटल हो जाए।
फिर
कुछ टाइम के लिए मैंने इसको पौधों के बीच में रखा और फिर मैंने इसको बाद में छत पे रख दिया जहाँ पे इसको पूरे दिन की धूप मिली है।
जब मैं इस प्लांट को लेकर आई थी ना तब इसमें एक दो फूल खिले थे और फिर एक हफ्ते के बाद ना मैंने इसको शिफ्ट किया था मिट्टी वाले गमले से अपने दस इंच के गमले में।
तो अक्टूबर में लगाने के बाद में आगे तो विंटर्स थी, विंटर में इसकी जो हालत है वो कुछ ऐसी हो जाती है।
और
तब आपको ठंड के टाइम पे ना इस पर थोड़ा ध्यान रखना है कि कोहरा और फॉग जो है वो इसको ना लगे, तो थोड़ा ऐसी जगह पे रखे जहाँ पे इसको धूप तो लगती रहे और लेकिन डायरेक्ट जो फॉग है वो इस पर ना पड़े।
और
बारिश के टाइम पे रेनी सीज़न में भी आपको इसको ज़्यादा पानी इस पर ना गिरे, बिल्कुल भी ना गिरे, तो उसी चीज़ का आप ध्यान रखें, नहीं तो ये प्लांट ना बहुत जल्दी सड़ने लग जाता है और फिर धीरे धीरे करके मर जाता है।
वैसे तो इसको ज़्यादा खाद पानी की ज़रूरत नहीं होती है, बस धूप ही मिल जाए पूरे दिन की तो वो बहुत है। बट अगर फिर भी अगर आप इसको खाद देते हो और फिर सोचते हैं कि इसमें फूल आएंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फूल इसमें अपने मौसम पे ही आते हैं
जब टेम्परेचर 20 से लेकर 35 डिग्री तक का रहता है।
इस पौधे को ना मेरे पास दो साल हो चुके हैं, तो ये वाला जो update है वो पिछले साल के मार्च का है और अब ये देखिए ये है इस साल के मार्च का update. वैसे तो ये प्लांट परमानेंट ही होता है, ग्रोथ और फूल जो है आपको ना तो ठंड में दिखेंगे ना बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तब दिखेंगे।
स्लो
ग्रोइंग प्लांट होता है और कोई कीड़ा भी नहीं लगता इसके पौधों पे। जो इसका फूल है कोई महक नहीं होती है, लेकिन एक हफ्ते तक रहता है। इसको आप एक से कई ज़्यादा पौधे बना सकते हैं, आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। बस उसके लिए आपको एक कटिंग जो है इसकी कट करनी है एक स्टेम, और थोड़ा एक दो दिन के लिए छाया में जो है नीचे के पार्ट को सूखने दे। जब उसका गीला गीला जो है इसमें से वाइट जो है लिक्विड निकलेगा, उससे थोड़ा बच के रहे, वो जहरीला होता है। आराम से ही कट करें, स्टेम को कांटे होते हैं, ध्यान रखें। जब नीचे का पार्ट सूख जाए तो किसी भी मिट्टी में आप उसको दबा दें दो तीन इंच तक। हल्का सा बिल्कुल मॉइस्चर रखें मिट्टी में, पौधों के बीच में रखें उस कटिंग को लगाकर, और फिर आपको दिखेगा एक दो महीने के बाद में जो है उसमें ग्रोथ नज़र आएगी।
जी।
कैक्टस प्लांट हो या कोई भी प्लांट हो, ज़रूर ग्रो करें और इन्वायरमेंट को बचाएं।